Good morning everyone guys, आपने कहावत सुनी होगी, गिरगिट की तरह रंग बदलना। ये एक प्रचलित लोकोक्ति है, एक हिंदी का मुहावरा है। इसका मतलब होता है कभी कुछ और कभी कुछ करना। कहने का मतलब एक बात पर स्थिर न रहना, और ये बात हमारी यूनिवर्सिटी पर बिल्कुल लागू होती है, बिल्कुल फिट बैठती है। चलिए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बातें करेंगे 29 जुलाई और 30 जुलाई वाले एग्जाम्स की, फिर बात होगी Law Courses के एग्जाम्स की, उसके बाद बात होगी B.Ed first year के जो एग्जाम फॉर्म निकले हैं, और इसके बाद हम बातें करेंगे जो BSc Final Year का Organic Chemistry का जो एग्जाम हुआ था 12 जुलाई को, उसके बारे में बात होगी। तो देखिए, आपके जो एग्जाम्स हैं 29 जुलाई और 30 जुलाई वाले, they will remain postponed. Exams on 29th July and 30 July will remain postponed. These exams will be held on 9th of August and 10th of August respectively. सुनो ध्यान से बात को, हुआ क्या था, 29 जुलाई और 30 जुलाई के एग्जाम्स यूनिवर्सिटी ने पहले B.Ed एंट्रेंस एग्जाम की वजह से स्थगित कर दिए थे, पोस्टपोन कर दिए थे। लेकिन जब ये पता चला कि B.Ed एंट्रेंस एग्जाम अब 6 अगस्त को होगा, तो ccsu के रजिस्ट्रार ने ही ये बात बताई थी कि अब इन दोनों तिथियों के जो एग्जाम हैं, यानी 29 जुलाई और 30 जुलाई के जो एग्जाम हैं, उनको अब एज इट इज कराएंगे, यानी 29 में और 30 में ही कराएंगे। ये बात फ्राइडे को आई थी और कल इसका अपडेट दे दिया गया था, ज़्यादातर सभी इन्फॉर्मर्स ने इसका अपडेट दिया था। लेकिन अब क्या हुआ है, अब कल शनिवार को यह हुआ कि यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन ने यह डिसीजन लिया कि अब इनके एग्जाम 9 अगस्त और 10 अगस्त को ही होंगे। इसलिए मैंने आपको एक गिरगिट वाला एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। तो अब सुन लो ध्यान से, 29 जुलाई और 30 जुलाई वाले एग्जाम्स जो थे वो अब सभी लोग अच्छे से समझ लो, वापस से रिपीट कर रहा हूं, सभी अच्छे से समझ लो। 29 जुलाई का यदि आपका कोई एग्जाम है तो वो 9 अगस्त को होगा, 30 जुलाई का यदि आपका कोई एग्जाम है डेट शीट में तो वो अब 10 अगस्त को होगा। बात आ गई सबको समझ में? ये बात अच्छे से समझ लीजिए, वो पोस्टपोन्ड ही हैं, पोस्टपोन्ड ही हैं, 29 और 30 में अब नहीं है, ठीक है। बात आ गई समझ? कंफ्यूजन बिल्कुल दूर रखना है और एकदम माइंड में क्लैरिटी रखनी है। अब देखो यूनिवर्सिटी तो कंफ्यूज करती रहेगी, लेकिन आपको क्लियर रहना है। चलिए आगे बढ़ें, अब बात करते हैं अगली इंफॉर्मेशन की। देखिए आपको पता है कि LLB first semester के एग्जाम और LLM first semester के एग्जाम है संडे से, 1 अगस्त संडे से। तो इसके ऊपर ये संडे नाम का वर्ड क्वेश्चन मार्क लगा देता है, लेकिन फिलहाल तो अभी ये मान के चलिए कि 1 अगस्त से ही है। चलिए LLB सिक्स सेमेस्टर के एग्जाम 31 जुलाई से, LLM फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम 9 अगस्त से और BA LLB tenth semester के एग्जाम 31 जुलाई से होंगे। अब देखिए Law Courses के ऑनलाइन एग्जाम के लिए आज डेमो है, आज 25 जुलाई यानी आज संडे को सुबह 10 बजे और 4 बजे के बीच, यानी सुबह 10 बजे के बाद और शाम को 4 बजे से पहले Online Mock Test यानी डेमोन्स्ट्रेशन यानी डेमो कराया जाएगा। ऑनलाइन एग्जाम मोड को चूज करने वाले स्टूडेंट्स के एग्जाम फॉर्म में जो रजिस्टर्ड ईमेल है उस पर यूनिवर्सिटी ने जो एजेंसी को चुना है, जिस एजेंसी को यूनिवर्सिटी ने चुना है, उसने इंस्ट्रक्शंस और लिंक उपलब्ध करा दी है। आपको लॉगिन कैसे करना है, लॉगिन आईडी आपका रोल नंबर होगा और पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, ठीक है। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपका पासवर्ड होगा, ठीक। अच्छा, जिन स्टूडेंट्स को मेल नहीं आए, जिन्होंने ऑनलाइन चूज किया था और उनका ईमेल और फ़ोन नंबर सही है और उनको मेल नहीं आया है, तो आप प्लीज़ एक बार अपने जीमेल का स्पैम फोल्डर जरूर चेक कीजिएगा। हो सकता है आपका मेल स्पैम फोल्डर में पड़ा हो, ठीक है। वापस रिपीट कर रहा हूँ, स्पैम फोल्डर जरूर चेक कीजिएगा, ठीक। इसके अलावा जिसको मेल नहीं आ रहा है तो शायद उनके साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, उनके कॉलेज ने कुछ गड़बड़ की है, अपडेट नहीं हुआ है उनका ईमेल, तो फिर आपके पास विकल्प शायद बचता नहीं है, आपको ऑफलाइन एग्जाम के लिए जाना पड़ेगा। बाकी यूनिवर्सिटी यदि चांस देती है फिर से ऑनलाइन का विकल्प चुनने के लिए तो आप लोग उसमें करेक्शन करने की कोशिश कीजिएगा, वरना लग नहीं रहा है कि आप चांस देगी, क्योंकि आज तो डेमो ही है, ठीक है। चलिए, तो ये कुल मिला के बात हुई Law Courses के रिगार्डिंग। कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कर लीजिएगा। इसके अलावा बात करते हैं B.Ed first year की। तो B.Ed first year जो सेशन है हमारा 2020 और 22, तो इसमें B.Ed first year के एग्जाम फॉर्म 27 जुलाई से भरे जाएंगे, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई से, यानी मंगलवार से भरे जाएंगे। और एग्जाम फॉर्म भरने और एग्जाम फीस सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो 20 अगस्त है। सुन लीजिए, B.Ed first year वाले सेशन 2020-22 आपके एग्जाम फॉर्म 27 जुलाई से भरे जाएंगे और लास्ट डेट है 20 अगस्त। अब जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक डिस्कस करना है वो ये है। दरअसल हुआ क्या था, 12 जुलाई को BSc Final Year का, बीएससी थर्ड ईयर का organic chemistry B three zero seven code B three zero seven का एग्जाम था। ये बहुत ज़्यादा यार, मतलब आप क्या ही कहें, जो बीएससी जो इस स्ट्रीम के रहे हैं, जो साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स रहे हैं, वो ही इस बात को समझ पाएंगे। Organic chemistry का जो एग्ज़ाम था बहुत ज़्यादा कठिन था, बहुत ज़्यादा मुश्किल था। और जबकि इसके मुकाबले जो और दो एग्ज़ाम, देखिए केमिस्ट्री में तीन होते हैं फाइनल ईयर में, ठीक है, chemistry first year second year final year, तीनों में तीन तीन केमिस्ट्री के तीन कोड के एग्जाम होते हैं, Organic Chemistry, फिजिकल केमिस्ट्री और Organic Chemistry, ठीक है। अब देखिए इसमें जो फिजिकल केमिस्ट्री और Organic Chemistry का जो एग्जाम था वो आसान था as compare to organic chemistry. Physical chemistry का तो बहुत ही ज़्यादा आसान था। अब जिन स्टूडेंट्स ने Organic Chemistry का पेपर चुना था, वास्तव में उनके साथ ना सच में अन्याय हुआ है, उनके साथ नाइंसाफी हुई है। पेपर बहुत ज़्यादा मुश्किल था। कुछ स्टूडेंट्स ने, आ, जो कुलपति हैं, वाइस चांसलर हैं, उनसे शिकायत भी की है और कुलपति ने जांच का आश्वासन भी दिया कि वो जांच करेंगे। लेकिन यार एक बात समझिए, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हो सकते हैं जो अदर कोर्सेज में हैं, अदर कोर्सेज के जो स्टूडेंट्स हैं वो ये कह सकते हैं कि क्या इन स्टूडेंट्स को दिख नहीं रहा था, इन्होंने Organic Chemistry का पेपर क्यों लिया था जब ये हार्ड है। देखिए, पता नहीं होता पहले से, पहले से पता नहीं होता कि ये मुश्किल है या आसान आएगा। केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है, यहाँ पर आप किसी भी चीज़ को मुश्किल, किसी भी चीज़ को आसान नहीं कह सकते। कुछ स्टूडेंट्स के लिए Organic Chemistry मुश्किल हो सकती है, कुछ स्टूडेंट्स के लिए फिजिकल केमिस्ट्री मुश्किल हो सकती है, कुछ स्टूडेंट्स के लिए इनऑर्गेनिक मुश्किल हो सकती है। ये केमिस्ट्री सब्जेक्ट है भाई। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको Organic Chemistry बहुत अच्छी लगती है तो वो Organic Chemistry को चुनेंगे। कुछ स्टूडेंट्स को फिजिकल केमिस्ट्री अच्छी लगती है तो वो फिजिकल केमिस्ट्री को चुनेंगे। बात आई समझ में? तो यहाँ पर ये डिसीजन ले पाना स्टूडेंट के हाथ में नहीं है कि कौन सा आसान आएगा कौन सा मुश्किल आएगा। जैसे हमें कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं पहले से पता चल जाता है कि यार ये वाला कोड का जो पेपर है ये आसान होता है, ये वाला मुश्किल होता है। लेकिन केमिस्ट्री में ऐसा पता कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और फिर एक इंटरेस्ट वाली बात भी हो जाती है। कुछ स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट केवल Organic Chemistry में होता है तो जाहिर सी बात है वो लोग Organic Chemistry को चुनेंगे। लेकिन अब दिक्कत उनके सामने क्या है, Organic Chemistry का जो पेपर था वो इतना ज़्यादा मुश्किल आ गया। अब यदि उनके इसी पेपर में, इस क्योंकि एक ही कोड का पेपर होना है, अब वो लोग फिजिकल केमिस्ट्री या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पेपर देके मार्क्स अच्छे नहीं कर सकते। भाई पहले तो क्या होता था, मान लीजिए आपका एक पेपर ये बिगड़ गया तो आप इन दोनों में फिजिकल केमिस्ट्री में और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेहनत करके अच्छे मार्क्स ला करके अपने आप को जो है क्लियर कर जाते थे। लेकिन अब क्या है, जिन्होंने Organic Chemistry का ही कोड चूज़ किया था उनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, उनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अब यदि वो इसमें फेल हो जाते हैं तो सीधी सी बात है उनको जो मार्क्स मिलेंगे वो इसी के अकॉर्डिंग मिलने वाले हैं फिजिकल केमिस्ट्री, तो इस केमिस्ट्री सब्जेक्ट ही उनका पूरा का पूरा बिगड़ जाएगा। तो ये बड़ी दिक्कत वाली बात है। अब या तो इन स्टूडेंट्स को चांस दिया जाए, ठीक है, इन स्टूडेंट्स को चांस दिया जाए फिर से कि ये लोग फिजिकल केमिस्ट्री या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पेपर दे सकें, क्योंकि ये एक नाइंसाफ़ी है कि एक एग्जाम को तो इतना ज़्यादा मुश्किल बना दिया और उसी सब्जेक्ट के बाकी कोड हैं वो आसान आ रहे हैं, तो नाइंसाफ़ी तो है ही है। तो यूनिवर्सिटी प्रशासन को जरूर सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए यूनिवर्सिटी प्रशासन को, और जो स्टूडेंट्स हैं, जो बीएससी वाले स्टूडेंट्स हैं, उन सभी को भी इस विषय में आवाज़ जरूर उठानी चाहिए, ठीक है, वरना देखिए बहुत नुकसान हो जाएगा। Organic Chemistry जिस जिस स्टूडेंट ने भी Organic Chemistry को चूज़ किया था उनका नुकसान तो तय है, ठीक है। चलिए, तो कुल मिलाकर ये बातें थी। और वैसे वाइस चांसलर से शिकायत की गई है, उन्होंने जांच का आश्वासन भी दिया, लेकिन अब देखते हैं यूनिवर्सिटी क्या करती है। बाकी आप अपने तरफ से भी, अपनी साइड से भी प्रयास करते रहिए। कोई डाउट होगा तो आप लोग पूछ सकते हैं। धन्यवाद आप लोग का जुड़ने के लिए।